जय महाकाली, जय माँ कामव्याख्या। आप लोग कैसे मित्रों? आशा करती हूँ आप लोग बिल्कुल सही स्वस्थ होंगे। तो आज आपके लिए बहुत ही खास उपाय लेके आई, जैसे कि आप यहाँ पर देख रही हैं कि सिंदूर और इत्र से वशीकरण। यदि आप किसी को सच्चे दिल से मन से प्यार करती हैं और आपका प्यार आपसे बिल्कुल भी बातचीत नहीं कर रहा और आप उसको बिल्कुल भी छोड़ना नहीं चाहते या उससे बात करना नहीं छोड़ना चाहते और आप चाहते हैं कि आपकी लाइफ में आए और आपसे शादी करे, चाहे आपके पति हो या आपका प्रेमी हो, और आपके पति आपको मान सम्मान नहीं दे रहे और आपसे बिल्कुल भी बातचीत नहीं कर रही या आपको मायके छोड़ दिया और बिल्कुल भी आपसे बात नहीं करना चाहते या आपका ब्लैक लिस्ट नंबर कर दिया और आपकी लव लाइफ या शादीशुदा लाइफ बिल्कुल ही प्रॉब्लम में है और आप किसी को कुछ भी कह नहीं पाते और आप मन ही मन बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि ऐसे में हम क्या करें कि हमारा पति या हमारा प्रेमी हमारे वश में आ जाए और आपका कहना सुनना मानने लगे। तो इसके लिए ये वशीकरण बहुत ही अच्छा रहेगा और हंड्रेड परसेंट काम करेगा। तो आपने सिंदूर से और इत्र से वशीकरण करना है, बहुत ही इजी तरीके से है और इसको किसी भी शुक्रवार के दिन आप कर सकते हैं। <clears throat> किसी भी आपने शुक्रवार के दिन करना है और किस टाइम पे करना है, नहा धो के आप बिल्कुल फ्रेश हो जाएं और किसी भी टाइम पे, इसका कोई टाइम नहीं है, चाहे आप इसे सुबह करें या शाम करें या रात को करें या जिस टाइम आप वीडियो को देख रहे हैं उस टाइम पे करें। यदि आप दोनों के रिश्ते में अगर कोई तीसरा भी आ गया तब भी इस वशीकरण को करके अपने प्यार को या पति को या प्रेमी को पा सकते हैं। जैसे कि सौतन से छुटकारा। यदि आप किसी सौतन से भी छुटकारा चाहती हैं और आप ये चाहती हैं कि मेरे पति आपका मान सम्मान करें और आपका ही कहना माने, या आपकी प्रेमिका हैं और प्रेमी अगर आपका कहना नहीं मान रहा और कोई और तीसरा आ गया आपके जीवन में और आप दोनों की लाइफ बिल्कुल भी सही नहीं चल रही है या आपका रिलेशन अच्छा नहीं चल रहा, तो ऐसे में आप अपनी लव लाइफ को बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। तो आपने करना क्या है, जिस टाइम पे भी आपको ये वशीकरण करना है आप एक टाइम देख लें जब आपको वक्त मिले, और जब भी आप इसको करेंगे तो बिल्कुल एकांत में करेंगे, कभी भी किसी के आगे नहीं वशीकरण किया जाता है, क्योंकि अगर टोक लगती है, रोक लगती है तो एकदम ये कामयाब नहीं होता। और अगर आप इसको एकांत में करते हैं तो ही इस वशीकरण को करें और बिल्कुल नहा धो के फ्रेश होके बैठ जाएं। उसके बाद आपने करना क्या है, पीला सिंदूर ले लेना है और इत्र अच्छी क्वालिटी का लेना, जितना अच्छा होगा उसका उतना ही ज़्यादा अच्छा असर होगा। जो नॉर्मल होते हैं ये इत्र पता नहीं किन किन चीज़ों के बने होते हैं और इनका असर नहीं होता ज़्यादा।
तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी का लेना। और उसके बाद या तो अगर ये इत्र आपको ना मिल पाए तो आपने करना क्या है, मद मस्त इत्र ले लें या अष्टगंध ले लें। अष्टगंध में भी बहुत ही अच्छा खुशबू होता है और बहुत ही अच्छा पावरफुल होता है वशीकरण के लिए। तो आपने जैसे कि ले लिया इत्र और पीला सिंदूर, तो उसके बाद आपने हथेली में थोड़ा सा सिंदूर रखना है और थोड़ा सा इत्र को मिलाना है। और मिलाते हुए आपने करना क्या है, अपने प्रेमी या पति को याद करते हुए आपने मंत्र का उच्चारण करना है। ओम ए हीम क्लीम सा अमुक वश करु करु स्वाहा। अमुक की जगह अपने प्रेमी या पति का नाम लेना है और सिंदूर और इत्र को अच्छे से मिला देना है। कितनी बारी? ग्यारह बारी आपने इत्र का ओ, मंत्र का उच्चारण करना है, इत्र और सिंदूर को मिला लेना है। उसके बाद इस सिंदूर को एक किसी कटोरी में रख लें या अपने सिंदूरदानी में इसको मिला दें। जैसे ही अभिमंत्रित हो जाएगा, आपने इस सिंदूर को रोज़ सुबह नहा के और जब आप सिंदूर भरें तभी आपने तीन बारी अपने पति या प्रेमी का नाम लेना है। जो शादीशुदा नहीं होंगे वो सिर्फ माथे पे टीका लगाना है और जिनकी शादी हुई है अपने पति के लिए वो मांग भर सकते हैं। इस तरीके से ये वशीकरण करें, करके अपने पति और प्रेमी को पाएँ और सौतन से छुटकारा मिलेगा आपको। जो तीसरा इंसान व्यक्ति है उससे आपके पति नफरत करने लगेंगे, सिर्फ आपके ही वश में रहेंगे, आपका ही वो कहना सुनना मानेंगे। बहुत इजी तरीके से सिंदूर और इत्र से वशीकरण करके अपने प्यार को पा सकते हैं। तो ये वशीकरण कैसा लगा अपना फीडबैक ज़रूर देना। अगर अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में जय महाकाली ज़रूर लिखना और वीडियो ज़्यादा अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर इसको करते हुए कोई दिक्कत परेशानी आए तो स्क्रीन पे नंबर दिए हुए पे गुरु माँ को आप संपर्क कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। आपकी हर एक समस्या का समाधान गुरु माँ जी के पास ज़रूर मिलेगा।